बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु।
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my new vlog. तो जैसे रमज़ान में अपना नया रूटीन सेट होने के लिए टाइम लगता है ना, वैसे ही रमज़ान के बाद अपना नॉर्मल रूटीन फिर से स्टार्ट करने को वन वीक तो चला ही जाता है। तो अभी Zayn गया है स्कूल और सोच रही थी क्या बनाऊँ खाने में। तो हमारे यहाँ पे वीकली बेसिस पे नीचे वेजिटेबल के स्टॉल लगते हैं ना, वहाँ से मैं बहुत सारे वेजिटेबल्स लेकर आई थी। उसमें से तो कुछ ख़त्म हुए, कुछ बचे हैं। तो शेपू मेथी की भाजी मैं आज बनाऊँगी, आधी मैं बना चुकी और कुछ थोड़ी बची हो मैं आज बनाऊँगी। तो साफ़ वगैरह करके मैंने पहले से रखी थी, तो अभी उसको ना धो के ले रही हूँ अच्छे से। बहुत ज़्यादा मिट्टी रहती है लीफी वेजिटेबल में, लेकिन ऐसा लग रहा है ना कि भाजी थोड़ी कम पड़ेगी क्योंकि थोड़े से पत्ते पीले हो गए थे ना, तो मैंने निकाल के फेंक दी। तो उसके साथ है ना मैंने सोचा मैं aloo fry बनाऊँगी और वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो भाजी तो भाजी को सबसे पहले ना भीगने के लिए रख रही हूँ, फिर पूरी मिट्टी ना निकल के नीचे बैठ जाएगी, तब तक मैं दाल बना के ले रही हूँ। तो दाल बनाना मेरा डिसाइडेड था, तो मैंने पहले ही रात को एक छोटी बाटी भर के ना दाल भीगते रखी थी। ये अक्खा मसूर की दाल है, अभी मैंने उसको ना अच्छे से वॉश करके लिया दो तीन पानी से। तो मैंने यहाँ पे ना एक मीडियम साइज़ का कांदा और एक टमाटर मीडियम साइज़ का कट करके ली हूँ और एक हरी मिर्च। तो ये सब है ना बॉईल करते टाइम ही हम डालेंगे। उसमें पाव चम्मच मैंने डाली हूँ हल्दी पाउडर, पाव चम्मच धनिया ज़ीरा गरम मसाला, टेस्ट के हिसाब से लाल मसाला और थोड़ा सा मैंने डाली हूँ तेल। और ये दाल इतनी शॉर्टकट है और इतनी टेस्टी बनती है ना, मतलब अगर आपके पास टाइम नहीं रहेगा ना तो आप ऐसी दाल बनाओ। और मैंने इसमें डाली हूँ आधे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पकने के हिसाब से मैंने कुछ पानी डाली हूँ। अभी हम इसको रख देंगे बॉईल होने के लिए। तीन से चार सीटी में ना ये बॉईल हो जाती है और पानी कभी भी है ना मतलब बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा कम डालना है, फिर वो है ना परफेक्ट बॉईल हो जाती है। तो अभी यहाँ पे ना शेपू मेथी है ना मैंने अच्छे से वॉश करके ली हूँ। तो कट करने से पहले ना भाजी को मैं यहाँ पे उसका तड़का रेडी करके ले रही हूँ। तो मैंने थोड़े से तेल में है ना ज़ीरा और हींग डाला है और थोड़ा सा लहसुन कूट के डाली हूँ। अभी इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे। उसके बाद मैंने डाली हूँ एक मीडियम साइज़ का कांदा और टेस्ट के हिसाब से मिर्ची। तो एक हरी मिर्च डाली और हरी मिर्च ना रेड हो गई है। और मैंने ना इसमें एक मीडियम साइज़ के है ना आलू को कट करके ली हूँ। तो उसको भी है ना कांदे के साथ ही फ्राई करके लेना और कांदा और आलू साथ में ही पकाने हैं, क्योंकि लीफी वेजिटेबल में है ना कांदा ज़्यादा ब्राउन नहीं करते। और मैंने टेस्ट के हिसाब से नमक डाली हूँ। अभी इसको ना ढक्कन ढक के हम पकने के लिए रख देंगे और भाजी को कट करके ले लेंगे। तो भाजी कट करने तक है ना वहाँ पे आलू है ना पक रहा है, तो आलू को ना लगभग 80 परसेंट गलाना है, बाकी का 20 परसेंट वो भाजी के साथ ही गलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ना आलू अच्छे से पक गया है और कांदा है देखो ऐसा ना क्रंची रहता है। तो अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और अभी डाल देंगे भाजी। ये भाजी है ना पहले मैं अलग अलग बनाती थी, लेकिन है ना मेरी डिलीवरी के टाइम पे ना एक खाला थे मेरे यहाँ पे कुकिंग के लिए, वो बनाते थे मिक्स भाजी। तो तब से ना मुझे बहुत अच्छी लगी और तब से हम लोग है ना बनाते हैं ऐसी ही। तो खैर वहाँ पे मैंने भाजी डाली हूँ और भाजी डालने के बाद है ना उसको बिल्कुल हिलाना नहीं, वो अपने आप नीचे बैठ जाएगी, फिर हम उसको अल्टी पल्टी करेंगे।
तो यहाँ पे ना मैं एक instant kairi ka achar बना रही हूँ। मतलब इसको अचार नहीं बोल सकते, मुझे तो अचार आता भी नहीं बनाने, लेकिन ऐसी वाली kairi कट करके ना उसमें मतलब जो अभी मैं आपको रेसिपी दिखाऊंगी ना वो इतना टेस्टी लग, खाने के साथ है ना कोई साइड डिश नहीं भी रहेगी और ये kairi वाला अचार रहेगा ना तो मतलब खाना पेट भर के खा सकते हैं, इतना टेस्टी बनता है। तो ये kairi वही मैं नीचे वेजिटेबल्स लाई थी ना, वो भैया के पास थी तो मैं लेकर आई थी। तो अभी इसको ना हम बारीक कट करके ले लेंगे और थोड़ी सी kairi मैंने बचाई हो, मैं सूखी मच्छी का सालन बनाऊंगी ना उसमें डालने के लिए मैंने रखी हूँ। तो यहाँ पे ना मैंने कुछ लहसुन लिया है साफ़ करके, अभी उसको ना हम कूट के ले लेंगे एकदम बारीक। तो ये हमनदस्ते के डंडे से ही मैं कूट करके ले रही हूँ। तो लहसुन है ना एकदम बारीक मैंने कूट के लिया है। तो अभी इसका ना मसाला रेडी करते तो स-, लहसुन को निकाल के ले लेते हैं और उसके बाद है ना हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। अंदाज से ही डालना है, मैंने ना यहाँ पे पाव चम्मच हल्दी पाउडर डाली हूँ और टेस्ट के हिसाब से है ना हमको डालना है लाल मिर्ची का पाउडर। तो यहाँ पे ना मैंने लगभग आधा चम्मच भर के डाली हूँ और नमक थोड़ा ज़्यादा डालना है तो मैंने आधा चम्मच भर के है ना नमक डाली हूँ। अब यहाँ पे ना मैंने कम से कम तीन से चार चम्मच तेल डाली हूँ। अभी इसको ना हम अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे और उसके बाद है ना हम इसमें डालेंगे कच्ची kairi. ये इतना टेस्टी बनता है ना, बहुत अच्छा लगता है। और मुझे ना सच में मालूम नहीं कितने दिन टिक सकता है, क्योंकि हम जब भी, भी बनाते हैं ना दो तीन दिन में ख़त्म ही कर देते हैं, मतलब दो तीन दिन तो ये अच्छा ही रहता है फ्रिज में। तो ये है ना बन के रेडी। अभी इसको ना मैं मतलब थोड़ा सा सेट होने के लिए रखूँगी और बाद में है ना मैं इसको, आ, ये वाले जार में भर के रख दूँगी। तो यहाँ पे तब तक है ना भाजी भी देखो अच्छे से नीचे बैठ गई थी। अभी इसको हम मिक्स करके ले लेंगे और स्लो फ्लेम पे और दस मिनट रखेंगे ना तो मेथी की मिक्स भाजी बन के रेडी है। तो यहाँ पे ना दाल भी देखो बॉईल हो गई थी, अभी ना इसको मैश करके ले लेंगे। और ये दाल में कैसा है पता है, ऐसे मैश करनी है ना कि थोड़ी अक्खी रहनी चाहिए और थोड़ी सी मैश होनी चाहिए, तभी वो खाना मतलब खाते टाइम है ना बहुत मज़ा आता है इसका। तो मैंने हल्की मैश करके ली हूँ। तो तेल में सबसे पह-, पहले डालेंगे थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा ज़ीरा और थोड़ा सा लहसुन मैंने कूट के ली थी वो डालेंगे। अब इसको ना अच्छे से गो-, हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करके ले लेंगे। बस इतना ही डालना है। फिर अभी हम डालेंगे दाल। ये दाल इतनी सिंपल और इतनी शॉर्टकट है ना बनाने में और खाने में बहुत यम्मी लगती है। तो अभी जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वैसा हम डालेंगे पानी और दाल बन के रेडी है। अभी इसको ना स्लो फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे। मैंने इसमें डाली हुई सूखा आम, आ, मतलब अम्बोसी बोलते हैं हमारे इसमें, वो मैंने छोटा टुकड़ा डाली हूँ, थोड़ी सी खटास आती है तो बहुत अच्छी लगती है। और टेस्ट के हिसाब से नमक डाली हूँ और एक साइड मैंने चावल भी रखी हूँ पकने के लिए। और अभी मैंने आपको बोली थी ना मैं aloofry की रेसिपी आपको बता रही हूँ। तो ये आलू को है ना मैंने बहुत अच्छे से धो के लिया है, मतलब स्क्रब से है ना पूरा अच्छे से घिस के लिया है, एकदम अच्छे से क्लीन हुआ है। तो मैं इसको छिलके के साथ ही थोड़ा सा जाड़ा जाड़ा कट करूँगी और अभी है ना हम इसको अच्छे से वॉश करके ले लेंगे। आप छिलका निकाल भी सकते हैं, लेकिन मुझे छिलका बहुत पसंद है और वैसे भी उसमें अच्छा खासा फाइबर रहता है। तो खैर यहाँ पे ना मैंने उसका मसाला रेडी करके ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ना पाव चम्मच ली हूँ हल्दी और एक चम्मच मैंने लगभग ली हूँ लाल मसाला और टेस्ट के हिसाब से नमक। अभी मैं इसमें ना कोकम का जूस डाल रही हूँ। नींबू रहेगा तो नींबू डालो, नींबू अभी फ़िलहाल बहुत महंगे हो गए तो मैं ये वाला खट्टा यूज़ करती हूँ और ये टेस्टी भी बहुत लगता है। तो यहाँ पे मैंने कोकम आगल है ना कम से कम दो से तीन चम्मच डाली हूँ। वो मसाले को अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। और अभी है ना हम इसमें आलू को पूरा अच्छे से मसाला लगा के ले लेंगे। तो इसको ना अच्छे से मिक्स करने के बाद है ना आप एटलीस्ट 10 से 15 मिनट इसको रखो मैरिनेट होने के लिए और ये बहुत अच्छे लगते हैं। फ्राई कैसे करने के मैं आपको आगे बताऊँगी। और बहुत ज़्यादा टाइम रखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा पानी छूटता है उसको। तो खैर यहाँ पे ना अभी दाल में मैं थोड़ा सा आधा चम्मच है ना चावल का आटा मिक्स करके डाल रही हूँ। थोड़ा सा थिकनेस भी आता है और दाल बहुत अच्छी टेस्टी बनती है। तो अभी दाल को दो से तीन मिनट पकने देंगे, फिर दाल बन के रेडी और और ऑलमोस्ट मेरा खाना बन के रेडी है। रोटियाँ वगैरह मैंने सुबह ही बनाई थी, जब भी नाश्ते में रोटियाँ बनी थी तभी। और आज सुमंगला की है छुट्टी तो खाना बनाने के साथ साथ मुझे ये सारे भी काम करने हैं। और मैं सोच रही हूँ ना, Zayn स्कूल से आने से पहले ही झाड़ू, पोछा, बर्तन में सब निपटा लूँगी। और फिर वो आएगा तो फिर उसके पीछे बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो अभी सबसे पहले ना झाड़ू मार के ले रही हूँ। और सुमंगला की वैसे दो छुट्टी रहती है, एक ऑलरेडी ले चुकी है और आज उसने एक बची हुई ली है। तो अभी Zayn नहीं रहता ना, तभी टूटे हुए खिलौने उसके फेंकती हूँ मैं, क्योंकि है ना वो जब भी रहता है ना घर में तभी फेंकने नहीं देता। तो ये पैर हाथ जिसके जिसके तोड़ा है ना उसने पटक पटक के वो मैंने फेंक दी। और बैंगलोर में ना लास्ट के रोज़े यहाँ पे इतना ठंडा हुआ था, मौसम ऐसा लग रहा था अभी बारिश स्टार्ट हो जाएगी और गर्मी भी चली जाएगी। लेकिन बारिश तो हुई दो तीन दिन पहले, लेकिन फिर से गर्मी बहुत ज़्यादा गिरी है, ऐसा लग रहा है ना बैंगलोर को नज़र लग गई। मतलब इतना गर्मी है ना, फ़र्स्ट टाइम ही यहाँ पे है। मतलब सब लोग बोल रहे इतनी गर्मी कभी नहीं हुई। तो पता नहीं अभी कब बारिश होगी फिर से और कभी ठंडा स्टार्ट होगा, लेकिन कंपैरेटिवली मुंबई है ना, यहाँ पे मतलब अच्छा है। मतलब इतनी भी गर्मी नहीं है कि मतलब एसी के बिना नहीं रह सकते। तो खैर यहाँ पे झाड़ू मार के हो गया, तो अभी पोछे के लिए पानी तैयार कर रही हूँ ना, तो मैं उसके उसके अंदर है ना लाइजॉल के साथ साथ थोड़ा सा कंफर्ट लिक्विड भी डालती हूँ, तो बहुत अच्छी खुशबू आती है। और जो हमारा मॉप है ना बकेट वाला, वो पूरा ख़राब हो गया है, मतलब उसका जो डंडा है ना उसमें ड्राई करने के लिए उसको गोल घुमाते वो बिगड़ गया है। तो सुमंगला बोली थी ये वाला डंडा लेकर आओ मैम, तो ये वाला लेकर आई हूँ। तो अभी वही उसको ना हाथ से निचोड़ना पड़ता है और फिर पोछा करना पड़ता है। और है ना अभी बहुत जल्दी घर वाले आने वाले हैं, मम्मी डैडी के साथ साथ कोई और भी आने वाले हैं, जल्दी आपको ना आने वाले वीडियोस में देखने मिलेगा। तो वही उसकी भी तैयारी मुझे स्टार्ट करनी है और Zayn भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। तो अभी कुछ ही दिन बचे उन लोग का आने का, तो यहाँ पे मेरा मॉप करके हो गया। तो अभी मॉप को ना मैंने अच्छे से वॉश करके बाहर गैलरी में रखी हूँ सूखने के लिए। और डोर मैट्स मैंने धोई थी, वॉशरूम में ही रखी थी एक दिन पहले, मतलब पानी निकल गया उसका, तो अभी उसको मैंने डाली हूँ गैलरी में सूखने के लिए।
तो अभी बर्तन है ना, मैंने जब भी नाश्ता वगैरह बनाया था ना सुबह तो वो सारे मैंने ऑलरेडी वॉश की थी। अभी बस मैंने जो खाना पकाई हूँ ना, उसके बर्तन फटाफट धो के ले रही हूँ, वो भी मेरे सारे हो गए। और अभी है ना ये kairi जो मैंने अचार जो बनाई थी, वो अभी पूरा सेट हो गया तो उसको ना ये जार में भर के मैं फ्रिज में रख दूँगी। और वैसे ना मुझे प्रॉपर अचार कैसे बनाते हैं ना वो सीखना है और मैं पक्का सीखने वाली हूँ सलमान की खाला से, उनके हाथ का बहुत टेस्टी लगता है मुझे। तो अभी है ना आलू को फ्राई करके लेंगे तो तभी मैंने थोड़ा सा तेल ली हूँ और मुझे थोड़ा सा लेट हो गया फ्राई करने के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना आलू को बहुत ज़्यादा पानी छूटा है तो पानी में से मतलब पानी साइड में करके है ना आलू आलू हम तेल में डाल के लेंगे। अब इसको है ना एकदम स्लो फ्लेम पे पकाना है और जो बीच वाले आलू तेल में से है ना पीछे करके, पीछे के आगे करके ऐसा करके ना उसको फ्राई करके लेना है। और फाइनली फ्राई होने के बाद मैंने साइड में रखी हूँ, पूरा तेल मतलब उसका निकल जाएगा और aloofry बन के रेडी है। ये बहुत टेस्टी लगते हैं, ये तो मैं खाऊंगी। और सलमान और Zayn के लिए ना मैंने चिकन मैरिनेट की हूँ, बस रात को ही मैं उन लोग को फ्राई करूँगी, दोपहर में तो Zayn को मैं नहीं खिलाऊँगी फ्राई वगैरह। तो कल मैंने ना एयर फ्रायर में चिकन फ्राई की थी ना, तभी थोड़े से पीस एक्स्ट्रा मैंने फ्राई किए मतलब मैरिनेट की थी तो वही मैंने आज सलमान तो दोपहर में है नहीं तो रात को ही दोनों को फ्राई करूँगी। तो खैर यहाँ पे ना Zayn का वैन का टाइम हो गया है तो मैं अभी निकल गई उसको लाने के लिए।
अस्सलाम बाय करो।
बाय।
तो बाय करो बाय करो।
बाय।
तुम जन इधर से नहीं, इधर से जाते, धूप उधर से बहुत है, इधर से चल। इधर से जाना है।
मम्मा आजकल कट्टा हो गया।
गंदा हुआ कैसे?
देखना।
अच्छा कोई बात नहीं, चल मैं क्लीन करूंगी, चल जल्दी।
ये देख।
पीछे से जाएंगे, चल यहाँ से बहुत धूप है।
ये वहाँ हवा।
कैसा था आज का दिन? बहुत अच्छा था अल्हम्दुलिल्लाह।
Zayn के ना लास्ट वीक से जो स्कूल एक्टिविटी है ना वो आपके साथ शेयर करती हूँ।
दिखो इधर, एलिफेंट दिखाओ, एलिफेंट। वाह माशाल्लाह,
पता फ़ोटो देखने
ऐसा ऐसा।
क्या बनाया Zayn ने?
वाह।
इस पे तेरा?
हाँ देखो ना।
वाह।
मैं तो
तो Zayn के स्कूल में ना बहुत अच्छे अच्छे एक्टिविटी कराते हैं। तो ये थी कुछ एक्टिविटी जो मैंने जो कुछ भी शूट किया था मैंने आपके साथ शेयर की। तो अभी Zayn का ना खाना वगैरह हो गया है और, और अभी मैं बैठ रही हूँ खाना खाने के लिए। मेरा दोपहर के जो भी काम थे वो सारे हो गए।
तो ये था आज का मेरा कुकिंग रूटीन बोल सकते। जो कुछ भी मैंने किया, मैंने आपके साथ शेयर किया, ये है ना मेरा almost nine thirty to twelve thirty का रूटीन था। और जिसमें मैंने अचार बनाई थी ना, उसमें मैंने थोड़े से चावल डाल के ना वो पूरा उसको पोंछ के ले लिया। ये चावल बहुत अच्छे लगेंगे दाल के साथ। और ये आलू है ना, हम ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मुझे है ना रोटी के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। बहुत लोगों को ना रोटी के साथ ऐसा सूखा पसंद नहीं आता। तो आप है ना ऐसे दाल राइस के साथ भी आलू खा सकते हैं। थोड़ा सा मैंने अचार ली हूँ और घर में ना काजू कतली थी तो मैं पहले ही ले रही हूँ, क्योंकि बाद में ना मैं अक्सर भूल जाती हूँ। तो ये था आज का वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा रहेगा। तो जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।